नमस्कार वैशेवपार नीज में आपका स्वागत और मैं हूँ आपके साथ चेतना चौधरी दिनाग 22 को वैशेवपार स्पॉंसर्ट कारेकरम ने नटराज आर्ट कलब दुआरा अवार्ट फंक्शन वा 23 को एडवाईजरी बोर्ट के बैठक वा सारे डिस्टिक रिपोर्टर वा ब्यूरो चीफ के लिए वरक्शॉप रखा गया नटराज आर्ट अवार्ट फंक्शन में हर समय वैशेवपार नीज चैनल का ही नाम होता रहा इस आवर्ट फंक्शन में मुख्य आती थी वा वैशेवपार के सीई ओ कुमार विजेवा एडवाईजरी बोर्ट के चेर्मेन अजे कुमार बंसल और एडवाईजरी बोर्ट के मैंबर मिस्टर टी आर मित्तल सभी इस आवर्ट फंक्शन में मौजूद थे मिस्टर सत्य प्रकाश जैस्वाल के होस्टिंग के अंतरगत पूरे वैश्य वैपार की टीम को स्टेज में बुला कर सबको सम्मानित किया गया वा अपने शेतर में उत्तम कारे करने के लिए ब्यूरो चीफ वेद प्रकाश गुपता बहराईच डिस्टिक रिपोर्टर सुनील शर्मा बहदुरगर रिपोर्टर मनोच कुमार गुपता गाजीपूर रिपोर्टर संतोष कुमार अगरवाल और रिपोर्टर शिव चरम समाच बजे तक विस्तार रहा जहां सभी वैश्य समाच के दिगजवा कॉर्परेट जगत की सभी मुख्य अतीथी के रूप में उपस्तित थे इस बैठक में वैश्य समाच को एक जुट करने और वैश्य वैपार नियूस चानल को आगे बढ़ाने वा उसके पहचान को ले मिस्टर सतीश तायल और रोनियार वैश्य समाच के प्रेजिडेंट मिस्टर दिनेश गुपता सभी महानू भावो को एडवाजरी बोर्ड में शामिल होने के लिए बहुत-बहुत बधाई दी गई इस सभा में वैश्य समाज वा नियूस के लोगों को एक जुट करने वा अपनी पहचान राष्टर इस्तर में बनने की बात की गई आगे की पूरी खबर के लिए सभी सब्सक्राइब कीजिए वैस वैपार न्यूज चैनल द्वारा आयोजित एडवाईजरी बोर्ड की बैठक का आगाज हुआ इस बैठक में All India के West Organization के मुख्य और खास अतिती वो सारे Corporate जगट के वो वैस और वैपारी जगट के चेर्मेन वो सभी उचे पर्दिकारी के लोग उपस्तित थे इन सभी मुख्य अतिती को वैस वैपार के CEO मिश्टर कुमार बिजय जी और एडवाईजरी बोर्ड के चेर्मेन अजय कुमार बंसल द्वारा सम्मानित किया गया और सभी मुख्य अतिती ने माल लक्षमी के समीब ती प्रजलित कर सभा का आरम किया हमारे एडवाईजरी बोर्ड के चेर्मेन मिश्टर अजय कुमार बंसल ने इस बैठक का सुरुवात करते हुए वैस समाज वैस वैपार न्यूज चैनल के बारे में कहा कि ये न्यूज चैनल किसी एक वैस लोगों का नहीं है यह पूरे समाज की चैनल है और हमें यह चैनल हर गाउं गाउं के कोने कोने तक पहुचाना है मिश्टर बंसल ने गराफ दिखाते हुए दर्साया कि किस तरह हमारा चैनल का ग्रोथ रेट है और किस तरह से हमारा चैनल आगे बढ़ रहा है सभी अतिती एक दूसरे के बातों को ध्यान पुर्वक सुन रहे थे वैस वैपार के CEO मिश्टर कुमार बिजय ने लोगों को बताया कि कैसे हमारा चैनल हमारे वैस समाज के लोगों के लिए ही है बहुत खूब उधारन देते हैं उन्होंने कहा कि अन्य चैनल उसी के पास भड़कती है जिनके पास राष्टी अस्तर में कुछ पहचान होता है हमारा चैनल अगर एक गली में अगर एक वैस लोग की बैठक चल रही है तो हमारा चैनल बहिचक उसके पास जाता है और जाएगा साथी आरके जलान जो एक मसूर निर्देशक वो फिल्म डाइरेक्टर वो CMD जेके हम इन्फा प्रोजेक्ट लिमिटेट के चेर्मेन है वैस समाज को लेकर इधोने लोगों को बताया कि हमारा वैस समाज कम जोर नहीं है हम बच दूसरों के लिए करते हैं अपने लिए कुछ भी नहीं कर पाते जिसके कारण हम अपनी पहचान नहीं बना पाएं इसी पहचान के लिए West Weapon News चैनल से जुड़के इस चैनल को और West समाज को आगे बढ़ाया जाए सभा में आये रिपोर्टर्स के लिए ये बहुत महत्पुर्ण दिन था सभी को यहां से कुछ न कुछ सीख तो मिली ही है साथी उमंग ग्रूप के चेर्मेन मिष्टर जै किसन गोयल ने कहा कि West Weapon News चैनल एक आंदोलन चैनल है क्योंकि अभी तक कोई अन्य चैनल नहीं है जो West समाज के लोगों के बारे में बताए और दर्साए ऐसे में West Weapon चैनल ही हमारा और हम सब का चैनल है और हमारी और से हर संभव मदद दी जाएगी उन्होंने कहा कि हम मिलके West समाज को और West Weapon News चैनल को आगे ले जाएगे आज West समाज में लोगों की कमी नहीं है जो युवा है कुछ करने की ललक है लेकिन उन्हें कोई माध्यम ही नहीं मिलता कि वो कुछ कर पाए इसी संदर्व में रोन्यार West समाज के अध्यच दिनेश गुपता ने क्रांतिकारी भासन देते वे कहा कि हमें खुद के लिए काम करना होगा कोई हमारे लिए काम नहीं करेगा West समाज हमारा है यहां के लोग भी हमारे हैं साथ ही West Vapor New Channel भी हमारा ही है हम सब मिलके West Vapor New Channel के मदद से West समाज को मजबूत बनाना होगा साथ ही सिरीब्रामपुरी अन्चेतर आसरम के फाइनेंस चेर्मेन मिश्टर सतीश टायल ने West समाज के बारे में कहा कि हम सब को कंदे से कंदे मिला कर चलना पड़ेगा ताकि राच्टी अश्टर पर West समाज और West Vapor New Channel मजबूत हो सके कि चाहे कॉंग्रेस के सरकार रहे या भीजेपी के सरकार हो आप पार्टी के सरकार है लेकिन कभी भी जो है ना हमेंसा इस बात की चर्चा रहती थी कि जो राजनित भागिदारी मिली ची वो नहीं मिलती है जनसंख्या के मुतारिक और अब नई पूरी काफी बर्चर की हिस्सा ले रही है तो आने वाला समय आपको कैसा दिख रहा है आने वाला समय है अगर वैसे समाज को अगर आप बीजेपी या कांग्रेस जो भी आगे लाएगी तो वैसे समाज बढ़ चड़के इसका नम इना इसमें बागिदारी लेग है और वैसे समाज के लोग चै कोई किसी भी पार्टी से खड़ा हो तो वैसे समाज ही भी कठा होने लग गया है कि चै कांग्रेस से खड़ा हो चै बीजेपी से खड़ा हो चै आमादमी पार्टी से खड़ा हो तो वैसे समाज एक दूसरे से इसका नम मिलके चलेगा और उसक के प्रणाम अच्छे आएंगे समाज के प्रतियाप काफी काफी आप समर्फित रहा हैं सुरूस रहा हैं जैसा कि आपने बता बता तो आप मुझे एक ऐसा वाद क्या बता है जिसके बाद से जो है इस समाज का सुकिसमाज में गरीब तपके के लोग भी है जो बहुत गरीब समाज की लोग है चाहिए वो किसी भी गोत्र से आ रहे हों या बहुत सारे ऐसे लोग है जो जिनके अंदरे में काफी एस्टेडी करने के चंगता है उनका में पैसे का वहाव में नहीं बन पाते हैं क्या इसके लिए हम लोग का समाज यानि आपका समाज कभी इस दिसा में क सारे हिंदुस्तान में वैसे समाज के लोग जो भी आ जाते हैं वैसे समाज के लोगों में एक थोड़ी सी कमी है भी कोई गरीब है या कोई इसका नहीं कुछ चाता है तो अपने बाई के पास नहीं आता जो आदमी मदद कर सकता है उसके पास नहीं आता इसलिए वैसे जिवागा हुआ है कि भी हमारे गीब भाई गीब भाईयों के हम मदद खरें में जाह तक मैं समस्ता हूँ कि आपका जो है कई संगठों से जूड़े हुए है तो जूड़े हुए है और इस के प्रति आप काफी समझ पित रहा है हैं उस भी से खास तो पर कुछ एक ऐसा एक्जामपल आप मुझे बता है जिससे ऐसा लगता है कि समाज के प्रती गरीब बर्दैस्टों के प्रती हमेशा से जो है दिल्चस्पी रही है और प्लस में आगे वो रहेगी गरीब जो वैसे समाज है वैसे समाज का लोग जो अपन समाज को और साथी जो है अपने देश के राष्टपती और प्रधान मंतरी को मोडी जी को भाजपा को आप क्या संदेश देना चाहेंगे मैं तो मोडी जी को अमिर्शा जी को यही दूँगा राष्टपती जी तो माम अहीं मैं इसका नम देश के सब तपके के इसका नम पिता है कि मैं तो मोदी जी को एकी कि लोगों को जो बिलकुल इमानदार है चवी के साव हैं। उनका आथ हमेशा देनी में लगा रहता है गरीबों के परती वयससे समाज के गरीब नहीं सब जाती जो गरीब है दलित है सब के पृति हिमान दरी से देनी का परती रहता है मैं तो म lloy हो दोंगा के भी वयससे समाज के लोगों को आगे लाए और इसका नमग Müिना पोलिटिक्स में लाएं जिससे की देश में क्रेप्शन भी खतम हो जाए क्रेप्शन भी कम होएगी और इसका ना मेना लोगों का बला भी होएगा हर तपके का बला होएगा अब वैसे समाज के लोग एक युनिवर्श्टी बना रहे हैं इसका नम सेक्टर बाइस में तेरा मिंजी लोग स्पिटल बनके त्यार हो गया है इसका ना तो वैसे समाज के लोग गरीब आद्मियों के परती कोई भी जाती का गरीब आद्मियों के मन में दया कहती है साथी सभा में आए अंदिगज अती थी वैस समाज वो वैसे वैपा न्यूज चैनल के बारे में बहुत खूब कहा विके बंसल जो इंडियन विजनेस पार्टी के नेशनल प्रसिडेंट है उन्होंने वेस्ट वेपा न्यू चैनल को एक अंदोलन और वेस्ट लोगों का साथ जोडने वाला चैनल बताया वहीं सिरिवेस्णो सेवा मंडल चरिटेवल ट्रस्ट के प्रसिडेंट मिश्टर सतीस अगरवाल ने कहा कि वेस्ट समाज के लोगों में काबिलियत होती है सब कर जाने की लेकिन कर नहीं पाते जिसके कारण उन्हें जो पहचान मिलनी चाहिए वो मिलनी पाती और भी आये स्पेसल गेस्ट जिन मैत्री संग के अध्यच इंदरजित बंसल वेस्ट वर्ल फांडेशन के नेशनल प्रेसिडेंट यस्पाल गुपता चेर्मेन अगरवाल फांडेशन एवन अडवाईजरी बोड के मेंबर मिस्टर टी आर मित्तल रमेश चंदर सास्त्री जो स्पेसलिस्ट इन एजुकेशन फिल्ट से वास्ता रखते हैं अगरवाल समाज के कैलास मित्तल आए सभी महमान ने वेस्ट समाज के आगे बढ़ने की बात की वेस्ट समाज न्यूज चैनल एक क्रांतिकारी चैनल बताते वे सभी लोगों को इसका साथ देने को कहा साथी हमारे वेस्ट वेपार के वेबसाइट www.westvapar.com को भी एडवाजरी बोट के चेर्मेन वो सभी मुख अती थी ने मिलकर एंटर प्रेस कर वेबसाइट का लॉंच किया वेस्ट वेपार न्यूज चैनल द्वारा अयोजीत 23 को ज्वाहर लाज नेरी उवाक केंदर ITO न्यू देली में वक्सोप ट्रेनिंग का आयोजन किया गया था इस वरक्सोप में वेस्ट वेपाई न्यूज चैनल के सभी छेतरों से वो 11 राज्यों से डिस्टिक्ट रिपोर्टर ब्यूरो चीप आये हुए थे सभी के बीच में ट्रेनिंग चला इस वरक्सोप में एडवाजरी बोर्ट के मेंबर भी मुझूद थे जिन्होंने सभी रिपोर्टर को जानकारी देते हुए बताया कि किस तरह अब हमारे चैनल को आगे बढ़ाने के सुंदर में कायर करेंगे कैसे आप अपना आउटपूट अधिक जेख सकते हो और किस तरीके से वेस्ट समाज को आगे बढ़ा कर एक पहचान दिला सकते हैं मार्केटिंग स्ट्रक्चर जिसे मार्केटिंग हेड नन किसर गुपता द्वारा समझाया गया एकाउंट स्ट्रक्चर जिसे चैटर्ड एकाउंट सुमीत गुपता द्वारा बताया गया मैनेजमेंट बड़ी को लेकर मिस्टर गौतम कुमार दुवारा दर्साया गया और हाँ स्ट्रक्चर और वेबसाइट को अधित्य सिना दुवारा बताया गया था वेबसाइट के सभी रिपोर्टर वो ब्यूरो चीप को अंतिम में मुखी अतिति दुवारा स्ट्रिफिकेट दे कर समानित गया गया सभा में आये सभी अतितियों और चीप गेश्ट अपने वेबसाइट में उत्तम कार करने के लिए वेस्वेपार की ओर से बीजेपी कमर्सियल एडवेंचर के सदस्य मिश्टर अनील कुमार गुपता, वेस्ट समाज अध्यस मिश्टर चगत नरायन गुपता, महराजा अगरसन और गिनाइशन के मेंबर मिश्टर जितेंदर गोयल और हाँ टेलीविजन और असोसियेशन के पृत्वी राज सिंग को सटिव के द्वारा सम्मानिज किया गया, सभी अतितियों ने चैनल की प्रसंसा करते वे कहा कि वेस्ट वेपार न्यूज चैनल सच में करांतिक कारी चैनल है, ऐसे में हम सब अगर मिलकर इस चैनल के साथ रहे तो वो दिन दूर नहीं, जब वेपार न्यूज चैनल सच में एक आन्दोलन कारी चानल है, वेश्य समाच वेश्य वेपार को मजबूत बनाने के लिए एहम भूमिका निभाएगी, और वेश्य समाच को आगे ले जाएंगे, चाहे वे राजनितिक शेत्र हो, चाहे खेल कूद के शेत्र में हो, सभी शेत गुपता उमा शंकर गुपता संचर पृत्वी राज सेंग इत्यादी जैसे वरिष्ट गण आकर वहिश्य वपार न्यूस चैनल को सराया और इसे एक वहिश्य समाज के लिए क्रांतिकारी चैनल बताया आज के इस खास कारेकरम में बस इतना ही हम फिर लोटेंगे तब तक के लिए धन्यवाद